Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, गणित के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये सभी प्रश्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो पूरा वीडियो देखिएगा, सबको समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक गांव में तीस परसेंट लोग शिक्षित हैं। यदि गांव की कुल जनसंख्या छः हज़ार छः सौ है तो अशिक्षित लोगों की संख्या बताओ। देखिए, गांव में कितने भी लोग हों वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होंगे, ठीक है। अगर मैं पूरे गांव की बात करूं तो पूरे गांव में जितने भी लोग होंगे, दस हज़ार हों, चाहे पाँच हज़ार, चाहे छः हज़ार, चाहे सात हज़ार, वो अपने आप में कितने होंगे? Hundred percent. इतना क्लियर है ये, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अपने आप में हंड्रेड परसेंट होंगे। अब इस हंड्रेड परसेंट में से तीस परसेंट लोग शिक्षित हैं। भाई तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं, क्लियर है। तीस परसेंट लोग शिक्षित बात कर रहा है। जब तीस परसेंट शिक्षित हैं सौ में से, तो अशिक्षित कितने होंगे भाई? सत्तर परसेंट होंगे। इतना क्लियर है। पूरे गांव में हंड्रेड परसेंट जनसंख्या होगी, उसमें से तीस परसेंट शिक्षित हैं, तो अशिक्षित कितने होंगे? सत्तर परसेंट होंगे। इतना क्लियर है। अब यहाँ पर कह रहा है पूरे गांव की जनसंख्या हमको दे रखी है छः हज़ार छः सौ। क्लियर है। यहाँ पर छः, इधर लिख लेता हूँ मैं, छः हज़ार छः सौ हमें पूरे गांव की जनसंख्या दे रखी है, छः हज़ार छः सौ। इस छः हज़ार छः सौ में से तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं, ठीक है, तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं। तो मैं क्या करूँगा, इस छः हज़ार छः सौ का तीस परसेंट निकाल लूँगा तो मुझे पता चल जाएगा कितने शिक्षित हैं। लेकिन मैं तीस परसेंट क्यों निकालूं, मैं तो सत्तर परसेंट निकालूंगा ना। क्लियर है भाई, सत्तर परसेंट निकालूंगा क्योंकि हमसे पूछ क्या रहा है, अशिक्षित लोगों की संख्या, और अशिक्षित प्रतिशत में कितने हैं, सत्तर परसेंट। तो मैं क्यों निकालूंगा भाई अशिक्षित का, मैं तो अशिक्षित का निकालूं, पता चल जाएगा। क्लियर है। तो छः हज़ार छः सौ का सत्तर परसेंट निकाल लीजिए। परसेंट का मतलब बटे में सौ, दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे, ये जीरो आ जाएगा लास्ट में। सात का मल्टीप्लाई सात छः से करो, सात छक्के बयालीस का होता है, बयालीस का दो, कैरी का चार आएगा, सात छिंग बयालीस और कैरी का चार उसमें जोड़ देंगे तो छियालीस, ये आपका आंसर हो जाएगा। चार हज़ार छः सौ बीस क्या हो जाएगा आंसर। अगर आपसे पूछता कि शिक्षित लोगों की बता दीजिए, तो शिक्षित लोग कितने आपके तीस परसेंट हैं, तो हम छः हज़ार छः सौ का तीस परसेंट निकाल लेते, ठीक है। अशिक्षित का पूछ रहा है, अशिक्षित हमारे पास सत्तर परसेंट है, तो छः हज़ार छः सौ का हमने सत्तर परसेंट निकाल लिया। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे समझ में आ गया। चार हज़ार छः सौ बीस, चार हज़ार छः सौ बीस सी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी विद्यालय में सत्तर परसेंट लड़के हैं और लड़कियों की संख्या पाँच सौ चार है तो लड़कों की संख्या बताइए क्या है। ठीक है, देखिए विद्यालय में सत्तर परसेंट लड़के हैं। अगर मैं लड़के लड़कियां दोनों को मिलाऊं तो विद्यालय में चाहे कितने भी बच्चे होंगे वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होंगे, लड़के लड़कियां दोनों मिला करके। अब इस हंड्रेड परसेंट में से सत्तर परसेंट लड़के हैं ये कह दिया उसने। अब सौ में से सत्तर परसेंट लड़के हैं तो लड़कियां कितनी होंगी भाई? तीस प्रतिशत लड़कियां होंगी। अब प्रतिशत में लड़कियां तीस परसेंट हैं और यहाँ संख्या में कितनी है? पाँच सौ चार है, ठीक है। लेकिन अभी विद्यालय में लड़का लड़की मिलाकर के कितने छात्र हैं ये आपको नहीं पता, सौ परसेंट का मान आपको नहीं पता कितना है, लेकिन तीस परसेंट का मान आपको पता है पाँच सौ चार है, क्योंकि लड़कियां प्रतिशत में तो तीस परसेंट हैं और संख्या में पाँच सौ चार। तो इस सौ परसेंट का मान कैसे निकालेंगे? इस तीस से इसमें डिवाइड दे देंगे, सौ परसेंट का मान निकालने के लिए सौ से गुना कर देंगे, ठीक है। इस सौ परसेंट का मान निकल आएगा। सौ परसेंट का मतलब है टोटल छात्र विद्यालय में कितने हैं ये आपको पता लग जाएगा, ठीक है। टोटल छात्र कितने हैं ये पता लग जाएगा इससे, ठीक है। टोटल छात्र, अब टोटल छात्र का क्या निकालेंगे आप? सत्तर परसेंट निकालेंगे। सत्तर परसेंट क्यों निकालेंगे? क्योंकि लड़कों की संख्या पूछ रहा है कितनी है और लड़कों की संख्या कितनी है, सत्तर परसेंट है। तो चाहो तो यहीं पर सत्तर परसेंट निकाल लो। सत्तर परसेंट का मतलब बटे में सौ, क्योंकि ये क्या है हमारा, ये तो टोटल संख्या है ना, सौ परसेंट, ये तो टोटल संख्या है। अगर मैं इसको इतना सॉल्व कर लेता फिर भी सत्तर परसेंट निकालना पड़ता, इसलिए मुझे इतना पता है कि ये मेरा टोटल संख्या है तो इसी का सीधा सीधा सत्तर परसेंट में निकाल लेता हूँ। क्लियर है? अब देखिए सौ से ये सौ आपका कट जाएगा, ठीक है, यहाँ पर कटाइए, जीरो से एक ये जीरो भी कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए तीन से मैं इसे कटाऊंगा, ये कितनी बार में कटेगा, तीन एकम तीन, दो बचेगा बीस, तीन छिक्के अठारह, दो बचेगा चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, एक सौ अड़सठ बार में कट गया। अब एक सौ अड़सठ का मल्टीप्लाई सात से होगा, सात अट्ठे छप्पन का छः, कैरी का पाँच, सात छिंग बयालीस में पाँच जोड़ दूंगा कितना हो जाएगा दोस्तों सैंतालीस, कैरी का चार, सात एकम सात, सात में कैरी का चार जोड़ देंगे ग्यारह, ग्यारह छिहत्तर आपका आंसर हो जाएगा। ग्यारह छिहत्तर दे रखा है सी ऑप्शन में। उम्मीद करूंगा ये प्रश्न भी सभी को अच्छे से क्लियर हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों में सत्तर परसेंट उत्तीर्ण हुए, मतलब सत्तर परसेंट ही पास हुए। यदि अनुत्तीर्ण की संख्या चार सौ बीस है तो परीक्षार्थियों की कुल संख्या कितनी है? मतलब परीक्षार्थियों की कुल संख्या, मतलब टोटल संख्या पूछ रहा है, ठीक है। अब परीक्षार्थियों में जो कुल परीक्षार्थी के दे रखा है ना कि एक परीक्षार्थी में, एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों मतलब टोटल परीक्षार्थियों में कुल सत्तर परसेंट पास हुए। टोटल परीक्षार्थी कितने होंगे अपने आप में? सौ परसेंट होंगे।
ठीक है, इस 100% में से उत्तीर्ण कितने हुए? 70%। उत्तीर्ण का मतलब होता है पास, तो पास हो गए 70%। अब जब 100% में से 70% पास हो गए तो फेल कितने हुए? 30%, मतलब अनुत्तीर्ण कितने हुए? 30%। तो प्रतिशत में अनुत्तीर्ण 30 है और संख्या में 420 है। क्लियर है? अनुत्तीर्ण की संख्या 420 है, प्रतिशत में 30% है, संख्या में 420। अब क्या करेंगे, हमसे पूछ रहा है कि परीक्षार्थियों की कुल संख्या, मतलब 100% का मान, तो 420 है 30% का मान, तो 100% का मान कैसे निकालेंगे? इस 30 से इसमें डिवाइड दे देंगे। 100% का मान निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो ये चला जाएगा, तीन से इसे कटाऊंगा, तीन एक कम तीन, तीन चौके बारह, ठीक है। अब 14 का मल्टीप्लाई कर दो 100 में, ये हो जाएगा 1400। ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो गया, 1400 दे रखा सी ऑप्शन में। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, चीनी की कीमत में 25% वृद्धि हो गई, यदि चीनी पर उतना खर्च ना चाहें तो उसकी खपत में कितनी कमी करनी होगी? ठीक है, उसकी खपत में जैसे मान लीजिए हम 100 रुपये में पहले 2 किलो चीनी लाते थे, ठीक है, 100 रुपये में 2 किलो, अब आ रही है सौ एक सौ बीस रुपये की 2 किलो, ठीक है। लेकिन हम ये चाह रहे हैं कि हमें 100 रुपये में ही चीनी मिल जाए, चाहे वो कितनी भी आए। भाई पहले दो सौ रुपये में 2 किलो आ रही थी, अब 120 में 2 आ रही है, तो इसका मतलब 100 में 2 किलो तो पूरी आएगी नहीं अब, तो चाहे कितनी भी आ जाए हम खपत कर देंगे। 100 रुपये में 2 किलो खा रहे थे, अब 100 रुपये में पौने दो किलो खा लेंगे और क्या हो जाएगा। लेकिन पैसे हमें ज़्यादा खर्च नहीं करने, 100 ही रुपये खर्च करने हैं, ये इसका मतलब है। तो प्रतिशत कमी बराबर मैं एक फॉर्मूला यहाँ पर जो लिखवा रहा हूँ उसे लिख लीजिएगा, R divided by hundred plus R गुने सौ, ठीक है, लिख लीजिएगा इसको अपनी नोटबुक में, क्योंकि चीनी वाले प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। क्लियर है? अब देखिए प्रतिशत कमी बराबर, यहाँ पर मैं लिखूं क्योंकि कितने की कमी करनी है वो आपको बताना है। अब आर का मान कितना है, आर का मान आपका 25 है, ठीक है, 100 में 25 जोड़ देंगे 125 हो जाएगा, गुने कितना है 100 है, 25 से 125 पाँच बार में कटेगा, 5 से 120 बार में कटेगा, तो कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी, खपत में करनी होगी 20% की कमी। बी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। क्लियर हुई बात, सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि ए की आय बी की आय से 25% कम है, ए और बी दो व्यक्ति हैं, ए की आय बी की आय से 25% कम है, ए की आय बी की आय से 25% कम है। अगर बी की आय 100 होगी तो इसकी कितनी हो जाएगी, ए की 75 हो जाएगी भाई। तभी तो 75% होने के बाद ही देखिए जो ए की आय है वो बी की आय से 25% कम है। अब हमारी ए की आय कितनी है, 75, बी की आय 100 है। भाई हमारी देखिए यहाँ पर जब मैंने इसे देखा कि यहाँ पर आप चेक करेंगे, हमसे कह रहा था कि बी की आय से 25% कम है, बी की आय से 25% कम है, तो 100 का मैं 25% निकालूंगा तो 25 ही हो जाएगा। इसका मतलब 25 कम है। कितनी कम है, 25 कम है, तभी तो 75 अभी है, जब 25 कम है तो 75 होगी। अब कह रहा है कि बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, जो बी की आय है वो ए की आय से कितना प्रतिशत अधिक है। अब देखिए संख्या में चेक करेंगे तो कितनी अधिक है भाई, 25 अधिक है। ए से बी की आय कितनी अधिक है, 25 अधिक है। कितने पर, 75 पर। और प्रतिशत में पूछ रहा है तो 100 से आप गुना कर दीजिए। 25 से 3 बार में कटेगा, 3 से 100 को काटेंगे, तैंतीस सही एक बट्टे तीन परसेंट हो जाएगा। तैंतीस सही एक बट्टे तीन परसेंट। सी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है 136 डिवाइडेड बाई 17 प्लस 17 गुने 13 माइनस 103 माइनस पचासी गुने बासठ प्लस एक सौ पैंतालीस डिवाइडेड बाई तेईस है। सीधा सीधा प्रश्न कीजिए, 136 में डिवाइड देना है 17 से तो दे देते हैं, 17 से डिवाइड देंगे 136 में कितनी बार जाएगा, 8 बार जाएगा, तो ये पूरा सॉल्व हो गया। प्लस का साइन है, प्लस ले लेते हैं। 17 गुने 13, अगर आप 17 का गुना करेंगे 13 से तो कितना होता है, 221 होता है, लिख लिया, और यहाँ पर माइनस का साइन है ये भी ले लिया, ये भी सॉल्व हो गया। अब 103 में से माइनस कर देंगे 85 को तो कितना बचेगा, 18 बचेगा, ये भी सॉल्व हो गया, गुना दे रखा है, गुना ले लो। अब देखिए 62 में जोड़ देंगे 145 तो कितना हो जाएगा, 207 हो जाएगा, ये भी सॉल्व हो गया, डिवाइडेड बाई 23, पूरे में डिवाइडेड बाई कितना है, 23 दे रखा है, ठीक है। अब 23 से 207 9 बार में कटेगा, क्लियर है इतना। अब देखिए 9 बार में कट गया, ये कितना है, 8 प्लस 221 माइनस का साइन, 18 गुने 9 कर दीजिए, 18 गुने 9 होता है एक सौ बासठ, ठीक है, ये भी प्लस का ये भी प्लस का, तो 8 और 221 कितना हो जाएगा, 229 हो जाएगा। इसमें से माइनस कर देना है एक सौ बासठ को, 229 में से एक सौ बासठ घटेगा, 67 बचेगा, ये आपका आंसर हो गया। अगर इस तरीके का कभी भी प्रश्न दिया जाए तरीके से सॉल्व कीजिए, इतनी बड़ी बड़ी संख्या, इतना बड़ा प्रश्न देके बिल्कुल मत घबराइए, तसल्ली से सॉल्व कीजिए, तरीके से सॉल्व कीजिए, बहुत कम समय में आंसर आ जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर कितना आ गया, 67, जो कि डी ऑप्शन में दे रखा है। तो मैं उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से क्लियर हो गया, अच्छे से समझ में आ गया, किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।